कारोबार में अब तक की सबसे बड़ी गिरावट के बाद वोडाफोन-आइडिया के शेयर में भी जबरदस्त तेजी देखी गई है। जी आपको बता दें, वोडाफोन-आइडिया के शेयर 16% की तेजी के साथ 3.50 रुपए के स्तर पर पहुंच गए हैं, वो भी बीते शुक्रवार को। बता दें, वोडाफोन-आइडिया की दूसरी तिमाही के नतीजे जारी हुए हैं। नतीजों में वोडाफोन-आइडिया को 50 करोड़ 921 लाख रुपए का सबसे बड़ा नुकसान हुआ था। इसे कॉरपोरेटरों के इतिहास का सबसे बड़ा तिमाही घाटा माना जा रहा। इससे पहले टाटा मोटर्स ने अक्टूबर 2018 की तिमाही में 26 करोड़ 961 लाख रुपए का तिमाही नुकसान दिखाया था। ये उस समय था जब किसी भारतीय कंपनी का सबसे बड़ा तिमाही घाटा माना जा रहा था। लेकिन जिस तरह से शेयर बाजार में वोडाफोन और आइडिया की तेजी देखी गई है, जिस तरह से उनकी फीसदी में तेजी आई है, वो देखते हुए लग रहा है कि वोडाफोन फिर से अपने गिरते हुए अस्तित्व को वापस लेकर आ सकता है। जिस तरह से वो घाटे में चल रहा था, वो अपने घाटे को पूरा कर सकता है अगर सरकार इसमें उनका कुछ योगदान दे। जी हाँ, आपको बता दें, वोडाफोन-आइडिया चाहता है कि अगर सरकार की तरफ से उनको हेल्प किया जाए, उनकी मदद की जाए, तो वोडाफोन के जो घाटे में चल रहे हैं, जो वो अभी नुकसान झेल रहे हैं, वो उनकी भरपाई कर सकते हैं। अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा, क्या सरकार वोडाफोन-आइडिया की मदद करती है या वोडाफोन को खुद अपनी अस्तित्व के लिए अपने घाटे में जो जा रहा है वोडाफोन, जो नुकसान झेल रहा है, क्या वो उससे उभर पाएगा। next9tech से नाज़मिन की रिपोर्ट।